Electrification with Autonomous Vehicles की परियोजनाओं और टेसला जैसी टेकनोलोजी से हम पहले ही Electric Cars को लेकर उमीद से लबरेज हैं। अब एक अधियर में भी यह बात सामने आ गई है कि एट साल के भीतर पेट्रोल डीजल कारें खत्म हो जाएंगी। कहा गया है कि पेट्रोल पांप वस पेपाट्स की इतनी कमी हो जाएगी कि लोग इलेक्ट्रिक कारों की तरफ तेजी से रुख करेंगे। स्टेंफर्ड के एकनुमस्ट टोनी सीबा का मानना है कि ग्लोबाल ओहल बिजनेस साल 2030 तक खात्मे की कगार पर आ जाएगा। में एक अध्यान रिपोर्ट में टोनी ने बताया कि इलेक्ट्रिक कारों का दौर ट्रांस्पोर्टेशन को पूरी तरहें बदल कर रखतेगा स्टेंफर्ड युनिवसिटी में। चपीज अध्यान रिपोर्ट में कहा गया कि एट साल के भीतर पैट्रॉल डीजल कारें खत्म हो जाएंगी और मजबूरी में लोग इलेक्ट्रिक कारें वा अट्रॉनमिस वियेकल्स की तरफ तेजी से बढ़ेंगे टोनी का कहना है कि इलेक्ट्रिक वियेकल्स पराने वाल पैट्रोल डीजल के मुकाबले 10 गुना सस्ता होगा साथ ही एलेक्ट्रिक वियेकल्स की लाइफ सो लह शून्य नौ 344 किलोमीटर होगी वहीं पैट्रोल डीजल पर चलने वाले वाहनों की लाइफ तीन 21,000 किलोमीटर ही होती है वह कहते हैं कि एक दशक से कम वक्त में ही पै पाट्स और मशिनरी की भारी कमी हो जाएगी आपको बता दें कि ओडी, फोक्स वेगन, मर्सिडीज बैंज और वाल्वो जैसे आटो मेकर्स ने पहले ही एलेक्ट्रिक काज़ वा अटॉनमिस टेकनोलोजी से हाथ में ला लिया है भारत की बात करें तो यहां नागपुर श जल दिलेक्ट्रिक कैब्स की शुरुआत करने जा रही है